तादिकिष्णा फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल अल्राउंडर उतराखंडी वीडियो देखने से पहले प्लीज मेरे जैने को सब्सक्राइब कीजिए जिन्हें अभी तक नहीं किया है और नॉटिफिकेशन के लिए बेल बटन को प्रेस कीजिए आज मैं आपके सामने एक डार का परपर कलर के लेंगे का रिव्यू करूंगी जो कि मैंने फिलिपकार से मंगाया है और यह सिरी इंपेक्स सेलर से मैंने परचेच किया है यह लेंगा मुझे 1200 का पड़ा है पिक में जैसे लेंगा दिखाया गया तो मुझे वैसा ही रिसीव हुआ है इसकी पैकिंग काफी अच्छी कर रहे हैं और देखे लेंगा दिखने में काफी अच्छा लग रहा है चलिए बात करते हैं पहले लेंगे की तो आप देख सकते हैं लेंगे में पूरी एंबराइडरी हो रहे हैं पिंक कलर के और गर्डन कलर की लेंगे में नीचे के साइट हेवी एंबराइडरी हो रहे हैं और ऊपर के साइट छोटे छोटे फ्लार्स बने वें लेगे में बहुत सुंदा एमडायटी हो रहा है और इसका फेब्रिक सीलक है सिलक भी काफी अच्छी काल्टी का दे रखा है इनूने कलर भी इसका डार्क परपल है लेंगे का सेमी स्टिजडे एक से सिला हुआ है और दुसरी से आपको सिलवाना पड़ेगा इसके अंदर इन्होंने लाइनिंग नहीं दे रखिये और जो ब्लाउज का कपड़ा है वो इसी के साथ अटेजडे दे रखा है इन्होंने लेंगे के बेक साइड भी वैसे एंबरेट्री हो रखिये जैसे फ्रंट में हो रखिये अब बात करते हैं इस लेंगे के फ्लेयर की तो इस लेंगे का फ्लेयर अगर इंच में देखे तो 86 इंच है और अगर मीटर में देखेंगे तो 2.18 मीटर है तो फ्लेर इसका थोड़ा कम दे रखा है इनोंने इस लेंगे की जो लेंद है ये 44 इंच है तो ये लेंगा 5 फीट 4 इंच तक की लड़कियों को आराम से आएगा इसकी वेस्ट इनोंने 44 इंच दे रखिये तो 44 वेस्ट तक की गल्स को आराम से आएगा ये ब्लाउज का फ्रंट साइड है तो आप देख सकते हैं फुल एमडरेडरी हो रही है पूरे ब्लाउज में इसकी बस्ट देखे तो इनोंने 40 इंच दे रखिये तो 40 इंच बस्ट वालों को ये आराम से आएगा इस ब्लाउज की लेंद इनोंने 14.5 इंच दे रखिये और बाके एक्ष्टा का पड़ा स्टीचिंग में आएगा तो इसे शोट ब्लाउज बनेगा बेक साइट इनोंने पूरी प्लैन दे रखिये उसमें बिल्कुल भी एमडरेडरी नहीं हो रही है यह सिलीव सी का फेबरिक है और सिलीव सी में नीचे बॉर्डर दे रखिये अब काफी अच्छा इसकी लेंद इनोंने 16 इंच दे रखिये तो यह एक सिलीव है इससे पॉन बाजू बन जाएंगे और यह जो दूसरी सिलीव है इसकी लेंद इनोंने कम दे रही है अउनली 10 इंच दे रही है तो इट मेंज कि जो सिलीव से हैं यह पॉन बाजू की नहीं बनेंगी यह हाफ बनेंगी शोट बनेंगी आपकी अब बात करते हैं टुपट्टे की जो टुपट्टे है डार्क पिंक कलर का है और इसमें बोर्डर देख सकते हैं काफी सुन्दर है इसमें अच्छी एंबराइडरी हो रही है बोर्डर पे इसका जो नेट है काफी सोफ्ट है मुझे काफी अच्छा लगा इसका नेट और इसकी जो लेंद है दो मीटर दे रेखे नोंने तो कुल मिलागा मुझे पूरा लेंगा बहुत अच्छा लगा और डॉल वो हंड्रेड में ये लेंगा बुरा नहीं है तो आप इसे ले सकते हैं आपको कैसे लगा मेरा रिव्यू जरूर बताइए का कॉमेंट करके ठेंक यू